Hello everyone, this is Sabiha Noor. Welcome back to our channel Stairs to Excellence, जहाँ पे आपको B.Ed से रिलेटेड वीडियोस मिलते हैं। सो, आज का सेशन सिर्फ और सिर्फ आप लोगों के लिए है। अब टाइटल देख के आप लोगों को तो समझ में ही आ गया होगा कि ये वीडियो किससे रिलेटेड है। तो अगर अपनी लाइफ में आप भी ये सेम प्रॉब्लम फेस कर रहे हैं और यही सेम चीज़ से आप भी परेशान हैं, then of course this video is for you. So please video को स्टार्ट टू एंड पूरा देखना, इस वीडियो से आपको ज़रूर कुछ ना कुछ हेल्प मिलेगी। ओके, अब कोविड सिचुएशन की वजह से हम सब की लाइफ में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम आई है। तो सबसे मेन और सबसे बड़ी जो प्रॉब्लम है वो है Job की, क्योंकि हमने अपनी अपनी लाइफ में अपने फ्यूचर को लेके बहुत ज़्यादा प्लानिंग की है, अपने गोल्स को लेके बहुत ज़्यादा उस पर वर्क किया है, उसको बहुत सोचा है, राइट। लेकिन sometimes something don't work in our favour, है ना। तो जब हमें Job नहीं मिलती है तो ये एक पर्सन के लिए बहुत ही ज़्यादा डिसहार्टनिंग सिचुएशन हो जाती है कि उसको नहीं समझ आता कि क्या करना चाहिए, है ना। उसको नहीं समझ आता कि अब कैसे इस सिचुएशन से डील करना चाहिए। Then in this situation it is extremely important for us to not give up. Okay, so all you have to do is figure out an alternative and make the best of the current situation. हमें कुछ ऐसा ऑल्टरनेटिव सोचना है जो कि हम उस वक्त का बहुत ही अच्छे तरीके से फ़ायदा उठा ले और हम उस वक्त को बहुत ही अच्छी तरीके से यूटिलाइज कर ले। Okay, so here a couple of the most common things which you can do if you don't get your desired job और not get a job at all. So watch the video carefully because this video will going to help you a lot. Okay, so now the very first thing which you should do is take a break. Yes, it's okay to take some time off from your job search. मैं ये नहीं बोल रही हूँ कि आप Job search को एकदम कम्प्लीटली क्विट कर दें, but yes, take a day off at least, या फिर दो से ज़्यादा दिन फॉर अ वीक। ओके, एक वीक के लिए एटलीस्ट आप ब्रेक ले लीजिए ताकि आपके माइंड को थोड़ा सा you know charge हो सके, आप एनर्जी आपकी दोबारा आ सके। क्योंकि अगर आप कंटिन्यूसली Job search करते रहेंगे तो उससे एक नेगेटिविटी भी आती है अगर हमें Job नहीं मिल रही है तो, राइट। सो हो सकता है उस नेगेटिविटी से आगे जाके आप गिव अप कर दें, तो वो गिव अप ना हो, इससे बेहतर है आप एक ब्रेक ले लें छोटा सा, और उस ब्रेक में आप वो चीज़ कर सकते हो जो चीज़ आपको खुश करती है, राइट, जो चीज़ आपको एनर्जाइज करती है, जिस चीज़ से आपका दिल लगे, ठीक है, दिमाग शांत हो, आप वो चीज़ उस वक्त कर सकते हो। ओके, ताकि आपकी बैटरी इन शॉर्ट रिचार्ज हो, ताकि आप अगली बार Job जब सर्च करें तो और ज़्यादा मेहनत और, और ज़्यादा एनर्जी के साथ सर्च करें, आपके अंदर बहुत ज़्यादा एनर्जी हो Job search करने के लिए। Okay, so break is very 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 important.
Next is try a temporary job. अब आपने समझो बहुत टाइम से Job search कर रहे हो और फिर भी आपको वो परफेक्ट पोजीशन वाली जॉब नहीं मिली जो आपको चाहिए थी या जो आपको पसंद थी, तो अगर ऐसे में आपके हाथ टेम्प्रेरी जॉब भी लगती है तो प्लीज़ उसको एक्सेप्ट कर लीजिए, वो अपॉर्चुनिटी को आप जाने मत दीजिए, क्योंकि ऐसी अपॉर्चुनिटीज़, ऐसे जॉब्स बहुत ही एक्सेलेंट और बेस्ट होते हैं अपने पैर को उस इंस्टीट्यूशन और उस स्कूल या कॉलेजेस में जमाने के लिए, क्योंकि टेम्प्रेरी जॉब से आपकी स्किल्स भी बढ़ेंगी, आपको नॉलेज भी होगा, राइट, आपको एक्सपीरियंस भी मिल रहा है और साथ ही साथ अगर आपका परफॉर्मेंस अच्छा रहा तो बहुत ज़्यादा चांसेस हाई हो जाते हैं कि आपको परमानेंट पोजीशन के लिए भी ऑफ़र आ जाए। सो, इसीलिए आप सिर्फ और सिर्फ परमानेंट जॉब के लिए ही नहीं बैठे रहना, अगर टेम्प्रेरी जॉब भी आपको इंस्टीट्यूशन में या कंपनी में मिलती है then please go for it, okay, don't miss the opportunity, okay, remember this. Now the next is practice your interviewing skill. अब सपोज आपने कई सारे राउंड्स क्लियर करके इंटरव्यू स्टेज तक पहुँचे, लेकिन आपको इंटरव्यू स्टेज पर जॉब ऑफर के लिए सेलेक्ट नहीं किया गया, तो ऐसे में आपको अपने इंटरव्यूइंग स्किल को इम्प्रूव करने की ज़रूरत है, उसे अपग्रेड करने की ज़रूरत है। तो कैसे आप उसे इम्प्रूव कर सकते हो? आप अपने फ्रेंड्स के साथ उसे प्रैक्टिस कर सकते हो, फैमिली मेम्बर के साथ प्रैक्टिस कर सकते हो, या ऐसे किसी के साथ जो आपको आपके अंदर की इम्प्रूवमेंट बता सके कि आपको कहाँ इम्प्रूव करने की ज़रूरत है, जो आपकी खामियाँ आपको अच्छी तरीके से एक्सप्लेन कर सके, ठीक है, कि कहाँ पे आप गलत जा रहे हो। आप अपने कोई मेंटोर के सामने ये चीज़ प्रैक्टिस कर सकते हो जिसके साथ आप बहुत ज़्यादा कंफर्टेबल हो, जो आपके साथ बहुत ज़्यादा फ्रेंडली हो, उसके साथ आप कर सकते हो। या फिर आजकल बहुत ज़्यादा ऑनलाइन करियर कोचिंग भी है, तो आप उसमें भी पार्टिसिपेट कर सकते हो, उससे भी अपने अंदर कॉन्फिडेंस बिल्डअप कर सकते हो, ओके। अपने इंटरव्यूइंग स्किल को आपने इम्प्रूव करना है। लाइक फॉर एग्जांपल आपको कंपनी के बारे में अच्छे से रिसर्च करना है, आपके रिज्यूमे को रिव्यू करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, आपका जो क्लोथिंग हो, जो आप ड्रेस पहन के जाने वाले हो, वो अप्रोप्रिएट होना चाहिए। इंटरव्यू के लिए आपको सही तरीके से प्रैक्टिस करने की ज़रूरत है। इंटरव्यूअर से आपको क्या क्वेश्चंस करने हैं आपको ये भी प्रैक्टिस करने की ज़रूरत है, और साथ ही साथ जो भी इंटरव्यूअर क्वेश्चन पूछता है उसे ध्यान से सुनना है, और ये सारी चीज़ें आपको प्रैक्टिस करने की ज़रूरत है। Now the next is explore your hobbies and learn new skills. अब आपके पास ये बहुत सही टाइम है अपने हॉबीज़ और इंटरेस्ट को एक्सप्लोर करने के लिए और साथ ही साथ उसको टाइम देने के लिए, क्योंकि अब जो लोग जॉब से कमिटेड है वो अपने हॉबी को, अपने इंटरेस्ट को टाइम ही नहीं दे पाते हैं, है ना, क्योंकि वो किसी और चीज़ में बिज़ी है। तो यहाँ पर आप अपने टाइम को अच्छे से यूटिलाइज़ कर सकते हो वो चीज़ करके जो आपको एक्चुअल में पसंद है। तो आप कई सारी चीज़ कर सकते हो और साथ ही साथ कोई स्किल भी सीख सकते हो, जैसे कि कोई नया लैंग्वेज सीख सकते हो, कोई नया कोर्स सीख सकते हो जो आपको एक्साइट करता हो, जो आपके टाइम को सही से यूटिलाइज कर सके, ठीक है। आप कोई सर्टिफिकेट कोर्स ज्वाइन कर सकते हो, कोई टेक्निकल कोर्सेज सीख सकते हो, एकेडमिक कोर्स कोर्सेज है, वोकेशनल वंस है जो आपके साथ ही साथ रेज्यूमे को भी इम्प्रूव कर दे। कोई प्रोग्रामिंग लैंग्वेज सीख सकते हो, म्यूज़िकल इंस्ट्रूमेंट का ऑप्शन है आपके पास, डांस फॉर्म है, सिंगिंग है, पेंटिंग है, ड्राइंग है, एनीथिंग, ठीक है। बहुत सारी चीज़ों के ऑप्शन है जो आप कर सकते हो और इस टाइम को बहुत ही खूबसूरती से यूज़ कर सकते हो। Okay, so just explore your hobbies, interest and learn new new things which makes you happy. Okay, now the next is pursue higher education. So आप अपनी स्टडीज़ को कंटिन्यू कर सकते हो और आप हायर एजुकेशन के लिए जा सकते हो, मास्टर डिग्री परस्यू कर सकते हो, पोस्ट ग्रेजुएशन, पीएचडी या कोई भी ऐसी डिग्री जो आपके फील्ड से रिलेटेड हो उसको आप जो है परस्यू कर सकते हो। ओके, इससे क्या होगा, इससे आपकी स्किल्स इन्हांस होगी। सबसे पहले तो आपकी नॉलेज बढ़ेगी। ओके, आपकी नॉलेज बढ़ेगी आपकी ही फील्ड में। दूसरी चीज़, आपका क्वालिफिकेशन इंक्रीज़ होगा। ओके, उससे आपकी स्किल्स इंक्रीज़ होगी, आपके करियर में आपको चूज़ होने के चांसेस जो है ज़्यादा हो जाएंगे, आपके अर्निंग पोटेंशियल इंक्रीज़ हो जाएंगे ऑटोमेटिकली। आपको जो है फर्स्ट प्रायोरिटी चॉइस पे रखा जाएगा if you go for higher education. Okay, so make sure you research your course content well before applying. So ऐसा कोर्स आपने चुनना है जो आपको फ्यूचर में भी उतना ही ज़्यादा हेल्प करे। Okay, now the next and last is volunteer और work for an NGO. अब आपको एनजीओ के लिए अगर आप काम करते हैं तो ये बहुत ही ज़्यादा अच्छी बात होगी, क्योंकि कोई पर्टिकुलर कॉज के बारे में अगर आप ख्याल रखते हैं और उसके लिए वॉलंटियरिंग करेंगे या उसके लिए काम करेंगे नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन या नॉन गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन के लिए, तो ये आपको सेटिस्फैक्शन तो देगा ही, साथ ही साथ ये आपके अंदर बहुत सारी स्किल्स को डेवलप भी करेगा। ओके, आपका सोसाइटल कंट्रीब्यूशन होगा जो कि आपके ग्रोथ एंड डेवलपमेंट में भी दिख के आएगा। आपकी एम्प्लॉयबल स्किल भी कई सारी इंक्रीज़ होगी, जैसे कि फॉर एग्जांपल पंक्चुअलिटी है, रीडिस्ट्रीब्यूशन ऑफ फंड्स है, लीडरशिप क्वालिटी है, कोऑपरेशन है, टीम वर्क है, ये सारी स्किल्स आपके अंदर डेवलप होगी। एंड मेन, अगर आप ये स्किल गेन करते हो तो ये आपके सीवी के लिए बहुत ही ज़्यादा सिग्निफिकेंट पार्ट होगा और साथ ही साथ आप अपने एम्प्लॉयर को, आप अपने इंटरव्यूअर को भी इम्प्रेस कर सकते हो अगर आप ये स्किल को पॉलिश करते हो तो। And this experience will also make your application stand out amongst your peers. Okay, and साथ ही साथ ये आपको प्रोफेशनल डेवलपमेंट में भी हेल्प करेगा। इससे आप बहुत ही अच्छा रैपो बना सकते हो लोगों के साथ, बिगर कंपनीज़ के साथ, जिससे ऑटोमेटिकली आपका जॉब लगने का चांस इंक्रीज़ हो जाएगा। ठीक है, so yes, these are the things which you can do if you are not getting a job. So आज के लिए इतना ही। अगर आपके लिए ये वीडियो, ये सेशन हेल्पफुल रहा हो या आपको इससे कुछ भी सीखने को मिला हो तो प्लीज़ लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना एंड कमेंट में बताना कि और क्या आ, एक पर्सन कर सकता है अगर उसको Job नहीं मिल रही है तो, ठीक है, उस पर्टिकुलर टाइम में। सो, तब तक के लिए हमारे साथ बने रहिए एंड चैनल पर नहीं हो तो सब्सक्राइब ज़रूर कर देना। Thanks a lot for watching. Bye bye, take care of yourself.